अब दिखे इनको मैंने बाजरा डाला तो बाजरा ये बड़े शोप से खा रहे हम इन चूरों की ना खुराग बनाने लगें तो ये हमारे पास एक चावल है का सुपर करनल बासमती अच्छा ये देखे ये हमने इस तरह चावल लेने ये कच्छे चावल है ये तकरीब इतने लेंगे इनकी एक टाइम की फुराग बनेगे तकरीबन मेरे पास कोई तीन चाठ टेबल स्पून है इसके अंदर सबसे पहले हमने पानी डालना ये देखे पानी के अंदर बिगो के इसको तकरीबन हम छोड़ देंगे कोई आदि गंटे के लिए और आदि गंटे बात पिर ने आग पे रख दिया और इसको हमने इतना बॉयल करना है कि जैसे आम हम चावल बॉयल करते हैं इसी तरह से हमने इन चावलों को बॉयल कर लेना है तो देखे यह चावल बॉयल होना स्टार्ट हो गए है इनको हमने सिरफ सिंपली बॉयल कर लेना और सौ फिससत बॉयल करन पर जाता हूं कर ले देखे चमाच के साथ इसके लाइंगे और ये इस तरह बिलकुल नरम से राइस होने चाहिए इनके लिए इसको फुली बॉयल किया और फुल नरम है तो आपको दिखा सकूछ अब इनका आज है चोता दिन छोते दिन में इनको ये राइस कहलाएंगे और किर मैं आपको नेक्स्ट बताओंगा कि मैं इसको क्या-क्या खला रहा हूं मैं इसको कैसे ग्रो कर रहा हूं तरी गाइज अब ये हमने चावल है इस तरह से जोड़ा से इसके इंदर बाजरा भी है तो बाजरी की कोई टेंशन नहीं अब इसको ना प्लाई करते हैंब आप टात्र को इत्वा कितने शोक से खाते हैं अब यह देखे कैसे राइस खा रहे हैं इसको स्लेक्ट करके ना थोड़ी सी विडियो उना हो तो यह बड़े शोग से खाते हैं यह उबले हुवे राइस और इनकी ग्रौथ बड़ी अच्छी होती है इससे और साथ में फीड देनी है ताना देना है तो किस किस टाइम देना है मैं साथ साथ आपको गैड़ करता जाओंगा जैसे जैसे मैं इनको दे रहा हूँ माशाला देखे कितने ज्ड़ा अक्टी वाल नजरे बहास से बचए है कि यह देखें जी पूजिशन लेजिए भी दुपैर के चार बजगे और अभी इनको दुबारा से पानी पला रहे हैं अब देखेंगे इनको कितनी ज्यादा प्यास लगी रही है तो गर्मी का मुसम है तो दो से तीन दफा दिन में इनको पानी पलाना चाहिए और यहां पर देखें मैने इसकी सफाई कर दिए इनके केच की अंदर से इसकी शीर्ट्स बगरा चेंज कर दी हैं और इनके जो ये कोली हैं इसके अंदर मैंने दाना शना नद नद दोबारा से डाल दिये और ये प्रौसस भी दिन में एक दफा लाजमी करना है इनकी सफाई कुड्य में भी इसको रखा होगा तो इससे नeftे निलीन लगती और इनकी लाइफ बढ़ती है दोपार क सरके खाने में इनको चावल दी है और अभी जुशू ऋका खाना इसके अंदर हमने इनके इनकी कोलीों के लिए और बाजरा मिक्स कर दियें तो शम को यह दें गे और दरम्यान में दो जो होता है न अकसर लोग पानी से डबे के अंदर इस केज के अंदर यहां पर रख देते हैं तो यहां पर पानी रखने का नुकसान यह है कि जब यह चोटे-चोटे होते हैं जब पहले दूसरे चोटे दिन के होते हैं तो यह पानी पीते रहते हैं फिर दाना नहीं खाते हैं पानी ही पीते रहते हैं जब पान प्राइनी यह कने पानीं के वाचा ऊड़ लटव माधे तो और छूजे सही हैं तो इनको आप आप नेनें 2 प्लुप करी जूब झांट ढुप मता हैं फिट्ज ऐन्धर कर रहा हम साथ-साथ मारे देखर आप तो अभी इसको मैंने बड़े तरीके से साफ किया हुआ है, इसके अंदर शीट्स लगा रहा हूं डेली और इनके जो ये लगाए होगए है, ये लगाई होगे हैं, ये डेली साफ करके इसके अंदर बाजरा और इनकी खुराक का इंतजाम सही तरीके से करना है, तो जानवर हम क्यों वारा से पिंजरें के लिए ये लिए ये दिखें पेटी वाहिहां ग्वारात कोकिर्धाइश साफ का इंदर वह हुआ है मवहुआ था। उनके लिए उठकाख blog कानी नकीट हुआ है अच्छा जी अब यह देखिए इसका खुराक वाला पोटा फुल बरा हुआ है तो यह फिल है अभी पानी शानी पीए के चाला कुछ करके यह फिल है यह देखिए इसको तो पकड़ना ही पड़ेगा यह तो आई नहीं रहा है यह देशी मुर्गा बहुता ही श्वया रहा है चल भी तो भी अंदर चल तो अब जनाब इनका पानी का और सारा क्लीनिंग का सिस्टम कंप्लीट हो गया भी देखिया आते ही इन्होंने बिठे करनी स्टार्ट कर तो चले करें जुआए करें कल को फिर शीट चेंज कर देंगे अभी इसको मैंने बंद कर दिया है और अब यह खाएंगे दानाशाना और इनके जो चावल है वो इनको शाम को फिर देंगे अब भी ये रेस्ट करें क्योंकि फूल इनके पोटे बरे होई है